Hello guys, Nitil Scholara Tech में आप सबका स्वागत है। आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि HDFC bank app का लॉगिन कैसे करते हैं और दूसरा important HDFC bank net banking, यानी नेट बैंकिंग में हम लॉगिन होंगे और उसमें हम क्रेडिट कार्ड रिवार्ड पॉइंट्स, बाद में सेविंग अकाउंट ट्रांजैक्शन और क्रेडिट कार्ड ट्रांजैक्शन सब कुछ देखेंगे, म्यूचुअल फंड और FD भी। मैं आपको पूरा प्रोसेस बताता हूँ, बस आप वीडियो को स्किप ना करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सो गाइस, आज हम HDFC bank mobile app download करेंगे प्ले स्टोर से। इस मोबाइल ऐप से हम पूरा नेट बैंकिंग यानी क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड सब कुछ देख सकते हैं। तो फिर अगर आप HDFC account holder हो और नहीं तो आप HDFC account open करना चाहते हो तो प्लीज़ यहाँ पे लॉगिन करें। तो फिर सबसे पहले हमें कस्टमर आईडी और पासवर्ड, कस्टमर आईडी और पासवर्ड हमें हमारी bank देती है, तो फिर हमें वो फिल करना है। तो चलो फिल करते हैं। तो फिर ये देखिए, मैंने कस्टमर आईडी और मैंने पासवर्ड डाल दिया है और सिक्योरली लॉगिन हो रहा है। तो फिर ये हमारा इंटरफेस है। यहाँ पे जब फर्स्ट लॉगिन करते हो तो वैसे सब ये आएगा, तो फिर आप रीड कर सकते हो। View list of transaction, mark a favourite for quick access, click to get help on how to transaction and answer your queries, click here to log out. Okay, तो फिर ये हमारा इंटरफेस है। यहाँ पे हमारा सेविंग अकाउंट, यहाँ पे सब कुछ हमारा FD, recurring deposit सब कुछ दिखा रहे हैं। मैं एक एक करके ओपन करता हूँ। तो फिर हमारा FD दिखा रहा है 90,000, सेविंग अकाउंट में 43.28 रुपीज़ है। ये जीरो बैलेंस है, तो फिर मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। म्यूचुअल फंड भी दे सकते हैं, डीमैट अकाउंट भी दे सकते हैं। म्यूचुअल फंड मेरा कुछ है नहीं इसमें, हाँ, पर डीमैट अकाउंट में मेरा थोड़ा इन्वेस्टमेंट है। मेरे 3-4 डीमैट अकाउंट है, पर ये डीमैट अकाउंट इधर लिंक है क्योंकि ये मुझे फ्री है। तो फिर ये हमारा पूरा इंटरफेस है। यहाँ पे हम क्रेडिट कार्ड भी देख सकते हैं। तो फिर अब हम क्रेडिट कार्ड पे क्लिक करते हैं, लोड हो रहा है, हाँ ओके आ गया। तो फिर ये हमारा क्रेडिट कार्ड डिटेल है, जिसमें एक अकाउंट में 39,500 दिखा रहे हैं आउटस्टैंडिंग और दूसरे में जंबो लोन है 22,129 का। तो फिर यहाँ पे हम सब कुछ दे सकते हैं, बिल ड्यू डेट भी दिखा रहा है। सेविंग अकाउंट की ट्रांजेक्शन जानने के लिए हमें सेविंग अकाउंट के नीचे जो स्टेटमेंट है ना, वहाँ पे क्लिक करना होगा। वह उस पर हमें पूरे मंथ का स्टेटमेंट मिलेगा। जैसे कि ये देखिए रिसेंट ट्रांजैक्शन, यहाँ पे सब हमारे ट्रांजैक्शन है जिसको हमने पेमेंट किया है, हम उसका ट्रैक भी रख सकते हैं। और शो मोर पे भी आप क्लिक करके पूरा महीने का ले सकते हैं। तो फिर इसमें कोई ये नहीं है, आप अपना बैलेंस चेक भी कर सकते हो और स्टेटमेंट भी चेक कर सकते हो। अब हम होम में जाते हैं और पे सेक्शन में कार्ड, जो कार्ड्स है ना, वहाँ पे क्लिक करते हैं। हमें अब क्रेडिट कार्ड ट्रांजेक्शन चाहिए, तो फिर credit card transaction full details के लिए हमें कार्ड पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे हम क्लिक करते हैं हमारे दोनों कार्ड आते हैं, हमें उसे ओपन करना है और यहाँ पे जो देखो नीचे अनबिल्ड ट्रांजेक्शन जो दिखाई दे रहा है ना, उस पर क्लिक करें। जैसे आप क्लिक करोगे पूरा डिटेल्स आ जाएगा। HDFC credit card पे हमें कैशबैक फैसिलिटी भी है। जैसे कि ये देखो 22 जून 2022 में 601 रुपये जो मिला है मुझे, वो मैंने रिडेम्पशन ऑफ पॉइंट्स है, यानी कि 601 रुपये का मुझे कैशबैक मिला है। इस पर मैंने डिटेल से वीडियो बनाया है। कभी कभी क्या होता है कि हमें पता नहीं रहता, हम क्रेडिट कार्ड यूज़ करते हैं और हमारा रिवॉर्ड्स पॉइंट जो लैप्स होता है, तो फिर आप अपना रिवॉर्ड्स पॉइंट लैप्स ना होने दें, उसका रिडेम्पशन करें, वो बहुत ही ज़रूरी है। जैसे कि मैंने देखो इस महीने में 601 रुपया किया है और ऊपर जो 58 रुपीज़ है वो मुझे क्रेडिट अकाउंट से कैशबैक मिला है। तो फिर आप वो भी वीडियो ज़रूर दें। HDFC net banking app से हम हमारा पिन चेंज भी कर सकते हैं और हम हमारा कार्ड ब्लॉक भी कर सकते हैं। और नीचे जो दिखाई दे रहा है ऑटो पे, यहाँ पे हम इनेबल और डिसेबल भी कर सकते हैं। I hope मेरा ये वीडियो आपको कुछ पसंद आया होगा। आज के लिए इतना ही, तो मैं अभी लॉग आउट करता हूँ। Thank you guys.